Hello dear learners, welcome to my YouTube channel socio for learners. And जैसा कि आप लोगों को मालूम है UGC NET NTA sociology का एग्ज़ाम जो है पाँच तारीख को है। एंड उससे पहले UGC NET का जो पेपर है वो शुरू हो चुका है ऑलरेडी। सो, उसके कॉन्टेक्स्ट में जो पिछले कुछ क्वेश्चंस हमने देखे हैं अभी जो दो दिन पेपर हुआ है उसमें ये पता चला है कि SDG और MDG से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, यानी कि sustainable development goal and millennium development goal से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारे वैसे sociology जो हम पढ़ते हैं वहाँ से भी थोड़ा सा इंटर रिलेटेड है, तो हो सकता है कभी वहाँ क्वेश्चन ना पूछ ले। अदरवाइज paper 1 में हम देख रहे हैं कि दोनों दिन शायद इसके बारे में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो आप लोग इसके एक बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ लें। शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्ट ट्रिक में आप इसको याद कैसे रखें कि SDGs क्या हैं, MDGs क्या हैं, इनका एजेंडा क्या है। ठीक है, इसमें क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें हैं, 2015 में क्या हुआ, 16 में क्या हुआ, 2030 क्या है, 15 ईयर्स क्या है और 17 गोल्स क्या हैं, तो इसके लिए एक निमोनिक के तौर पर हम इसे याद कर लेते हैं। ओके, एक साधारण सी भाषा में। सो लेट्स स्टार्ट, चलिए शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर सबसे पहले we can end poverty, okay, millennium development goals beyond 2015। देखिए इसका मतलब क्या है, जो मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स हैं बेसिकली MDGs जिसे हमने कहा, ये MDGs हैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स। ठीक है, इनको जो है 2015 में इनका एक ब्लूप्रिंट रेडी किया गया था। ठीक है, ब्लूप्रिंट का मतलब समझते हैं एक तरीके का समझौता। ठीक है, जितने भी वर्ल्ड लीडर्स थे UN के अंतर्गत, जितने भी विश्व के देश हैं हमारे, उन सब ने क्या करा, एक ब्लूप्रिंट तैयार किया 2015 में। ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पढ़ रहे हैं, the UN also working with government, civil society and other partners to build on the momentum generated by the MDGs and carry on with an ambitious post of 2015 development agenda. अब अगर क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछा जाए कि व्हाट इज 2015 डेवलपमेंट एजेंडा, तो आपको क्या मालूम होना चाहिए, वो क्या है, MDGs से रिलेटेड है। ठीक है, एम्बिशियस 2015 डेवलपमेंट एजेंडा क्या है, MDGs यानी कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल से है। ठीक है, 2015 में बेसिकली इसका एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया था। ओके, और इसमें जो है काफ़ी सारी बातें कही गई जो हमारे बेसिक्स हैं। ठीक है, हमारे विश्व में जो, जो भी समस्याएं चल रही हैं उनको दूर करने के लिए हमने MDGs की शुरुआत करी। क्लियर, तो थोड़ा सा इसका एक ब्रीफिंग देख लें, पॉइंट्स में यहाँ पर क्या कहा गया है। देखिए, MDG era comes to an conclusion with the end of year of the year 2016। ठीक है, 2015 में एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया और 2016 के एंड तक इसको जो है रेडी किया गया। ठीक है, सो आपको एक तो 2015 याद रखना है डेवलपमेंट एजेंडा के नाम से, 15 में इसका ब्लूप्रिंट रेडी किया गया था, 16 के एंड में ये कंप्लीट हुआ। ओके, एंड उसके बाद इसमें क्या कहा गया, 2030 एजेंडा फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब ये क्या है, देखिए आप लोगों को कंफ्यूजन क्या होता है कि 2015 क्या है, 2030 क्या है, 2030 है ना। तो 2030 का मतलब है ये टारगेट ईयर है। ओके, यानी कि हमें अचीव करना है 2030 यानी कि 2030 तक, यानी कि 15 इयर्स के गैप के बाद। क्लियर, अगर कभी पूछा जाए 2030 एजेंडा फॉर Sustainable Development क्या है, तो ये SDGs और MDGs जो हैं इनको प्राप्त करने के लिए जो ईयर दिया गया है वो है 2030, 2030। क्लियर? ये लाइन पढ़ें, क्लियर हो जाएगा। देखिए, the new agenda calls on countries to being effort to achieve 17 sustainable development goals SDGs। ठीक है, अब देखिए एक तो कंफ्यूजन क्लियर करिए MDG और SDG। ठीक है, देखिए बेसिकली ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, समझ रहे हैं? ऐसा मत समझिए कि दोनों अलग अलग है, दोनों UN के पार्ट हैं, UN ने ही बनाए हैं। तो UN ने ये कहा कि MDGs क्या हैं जिनकी इमीडिएट हमें ज़रूरत है, ठीक है, जो बेसिक्स हैं हमारे, पहले हमें उन्हें करना है, और उसके साथ साथ SDGs में उन्होंने कुछ और चीज़ें जोड़ दी। ठीक है, तो जो हमारे MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS हैं उन्होंने उनको दिया, बोला भाई आप पहले तो इनको प्राप्त करो और उसके बाद क्या करो, SDGs जो हमारे 17 Sustainable Development Goals हैं उनको प्राप्त करो। ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे SDGs को भी और इनका कंपैरिजन भी। क्लियर? चलिए आगे देखें, ये लाइन याद रखें जो कब इनको प्राप्त करना है, 15 इयर्स में। कभी अगर ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि जो SDGs और MDGs हैं इन्हें कब प्राप्त करने का कितना टाइम समय दिया गया है, ठीक है, कितने साल में, 15 इयर्स में। ठीक है, तो केवल इतना याद रखना। और यहाँ देखिए क्या लिखा है, 17 sustainable development goals are our shared vision of humanity and social contract between world's leader and the people. किन्होंने कहा है? बान की मून, UN के जनरल सेक्रेटरी हैं, इनका नाम भी याद रखें, बान की मून। ठीक है, बान की मून UN के जनरल सेक्रेटरी हैं। इन्होंने क्या बोला कि भाई ये क्या है, 17 Sustainable Development Goals क्या है। ऐसा हो सकता है कि स्टेटमेंट ना लिखी हुई आ जाए, क्योंकि भाई लगातार 7-8 दिन 10 दिन पेपर होना है, हर बार तो MDG से ये नहीं पूछेंगे कि गोल क्या है क्या नहीं है, तो उससे रिलेटेड कोई भी टॉपिक पूछा जा सकता है। ठीक है, UN सेक्रेटरी बान की मून, इन्होंने क्या बोला है, ये क्या है, पूरे विश्व के देशों का एक शेयर्ड विजन है हमारा। ठीक है, मानवता के लिए और सामाजिक समझौता है एक, विश्व के जो लीडर्स हैं हमारे, यानी कि वर्ल्ड लीडर्स, विश्व के लीडर एंड पीपल, यानी कि लोगों के लिए। ठीक है, क्लियर। चलिए अब इसको याद कैसे किया जाए। ठीक है, प्रॉब्लम ये है कि ये कंफ्यूजन हो जाता है आप लोगों को और आप लोग जो है क्वेश्चन में, अ, गड़बड़ कर देते हैं। ठीक है, तो इसको जो है याद कैसे रखा जाए और ये कितने 8 गोल्स हैं। ठीक है, अब इन 8 गोलों को हम याद कैसे रखें। ठीक है, ये जो 8 गोल हैं इनको याद कैसे करें। सबसे पहले फर्स्ट गोल सुने हमारा, eradicate extreme poverty and hunger. इसका मतलब क्या हुआ हिंदी में, सबसे पहले जो हमारी गरीबी है, ठीक है, गरीबी और भुखमरी, ठीक है, एक्सट्रीम हंगर जो है हमारा, उसको समाप्त करना है सबसे पहले। सेकंड क्या बोला है, universal achieve universal primary education, यानी कि जो प्राथमिक शिक्षा है उसको प्राप्त करना है। ठीक है, हिंदी वाले याद रखें क्योंकि उनको जो है अंग्रेजी में मिलता है तो कंफ्यूजन होता है। प्राथमिक शिक्षा। दूसरा है प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करनी है। तीसरा क्या कहा गया, promote gender equality and empowerment women, यानी कि लिंग समानता। sociology में हमने आपको पढ़ाया है gender equality and empower women, यानी कि महिला सशक्तिकरण। ठीक है, महिला सशक्तिकरण। ओके, नेक्स्ट इन्होंने क्या बोला, reduce child mortality. Child mortality का मतलब क्या होता है, मातृत्व दर, ठीक है, यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं, जैसे कि भारत में हम देखते हैं जनगणना के समय प्रति हजार जीवित बच्चों पर मृत बच्चों की जनसंख्या जैसे नापते हैं, चाइल्ड मोर्टेलिटी। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो बच्चे हैं, जो बच्चे जन्म ले रहे हैं, पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चे हैं, उनकी तत्काल मृत्यु हो जा रही है, ठीक है, पूरे विश्व में, भारत में भी ऐसा हो रहा है। तो क्या कहा गया कि रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी, इसको कम करना है। फिफ्थ गोल क्या कहा गया, इंप्रूव मैटरनल हेल्थ, ठीक है। मैटरनल हेल्थ कौन है, यानी कि जो गर्भावस्था में महिला है उनकी हेल्थ को अच्छा करना है, ठीक है। अभी आगे इसको डिटेल में बताएंगे आपको क्या-क्या समस्याएं हैं, ठीक है। भारत में भी आपको मालूम होगा मेल न्यूट्रिशन की कमी रहती है, ठीक है, यानी कि न्यूट्रिशन की बहुत ज़्यादा कमी होती है महिलाओं के अंतर्गत, जिसकी वजह से क्या होता है, जच्चा और बच्चा यानी कि माँ और बच्चा दोनों की जो स्वास्थ्य स्थिति है वो खराब रहती है, ठीक है। नेक्स्ट इन्होंने बोला है combat H I V AIDS, malaria and other disease, यानी कि जो भी हमारी ये बीमारियां हैं, ठीक है, एच I V AIDS सबसे खतरनाक हो गई, उसके बाद मलेरिया एंड अदर डिजीज जो है कंटेजियस डिजीज जिसे हम कहते हैं, संक्रमित होने वाली है, ठीक है, सबसे पहले इनको समाप्त करना है, ठीक है। सेवेंथ हमने बोला है एंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, यानी कि सतत विकास करना है पर्यावरण का, क्लियर, पर्यावरण का सतत विकास, Sustainable development हो गया, यानी कि सस्टेनेबल का मतलब क्या होता है, आने वाली पीढ़ी के लिए भी विकास को बचा के रखना, विकास यानी कि पर्यावरण को बचा के रखना, ठीक है। लास्ट इन्होंने क्या बोला है, ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर, नीचे देखिए ग्लोबल पार्टनरशिप, ठीक है, ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर development, यानी कि पूरे विश्व स्तर पर ग्लोबल पार्टनरशिप हो, सभी देश क्या करें, समाजवाद लाएं अपने अंदर, ठीक है, मिलकर रहें। समाज समाजशास्त्र में हम पढ़ते हैं समाजवाद, पढ़ा है हमने सोशलिज्म, तो सभी एक दूसरे के लिए काम करें, ठीक है, मिलजुल कर रहें और विकास के लिए काम करें। तो यहां तक हमने एक बेसिक ब्रीफिंग आपको बता दी इन आठ गोल्स की, ठीक है, ये टोटल आठ गोल्स हैं, ठीक है। 2015 में जो एजेंडा तैयार किया गया था, 2030 में हमें इसे प्राप्त करना है। अब हम एक एक करके इसको देखें और इसका निमोनिक्स देखें, इसे याद कैसे करें। देखिए सबसे पहले तो ये समझें, अगर कोई व्यक्ति गरीब है, ठीक है, आप किसी व्यक्ति में सबसे पहले हम क्या करेंगे, उसमें जो है भूखमरी है उसे समाप्त करेंगे, ठीक है। जब किसी व्यक्ति की भूखमरी समाप्त हो जाएगी, यानी कि गरीबी और भूखमरी, जब कोई व्यक्ति गरीबी और भूखमरी से लड़ रहा होगा तो वो कुछ नहीं कर पाएगा। तो सबसे पहले हमने क्या बोला, भाई गरीबी और भूखमरी को दूर करो। अब कोई व्यक्ति एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे स्टोरी के फॉर्म में याद करें इसे, फर्स्ट स्टेप क्या होगा, किसी को खाना देना है, ठीक है, किसी कोई व्यक्ति है उसे खाना देना है और उसको थोड़े से पैसे देने हैं ताकि वो गरीब ना रहे। पहला पॉइंट ये हो गया। अब जब कोई व्यक्ति होगा, जब गरीबी के स्तर से थोड़ा बाहर आ जाएगा, जब खाना मिल जाएगा तो क्या करेगा वो, भाई शिक्षा, प्रारंभिक समाजीकरण कहाँ होता है, प्राथमिक समाजीकरण, sociology वाले याद रखें, प्राथमिक समाजीकरण कहाँ होता है? शिक्षा स्कूल में होता है हमारा, जैसे कि घर और शिक्षा स्कूल में। तो उसके बाद क्या करेंगे भाई, अब अच्छा से पेट भर के जब खाना खा लोगे तब बच्चा कहाँ जाएगा, व्यक्ति कहाँ जाएगा? शिक्षा प्राप्त करेगा, प्राइमरी एजुकेशन प्राप्त करेगा। जब प्राइमरी एजुकेशन हमें मिलेगी तो उसके बाद क्या होगा? शिक्षा से क्या होता है? मानसिक विकास होता है हमारा। जब शिक्षा से मानसिक विकास होगा तो उस विकास से हम क्या करेंगे? इक्वालिटी की बात करेंगे। भाई शिक्षा नहीं होगी तो इक्वालिटी नहीं होती है ना। तो जब शिक्षा होगी तो हमें जेंडर इक्वालिटी की बात करेंगे। हम क्या बोलेंगे भाई, स्त्री और पुरुष समान है। याद है हमने बताया समाजशास्त्र में लिंग समानता की बात करी है, प्रमोट जेंडर इक्वालिटी यानी कि जेंडर इक्वालिटी लेकर आएंगे। ठीक है भाई, आपने शिक्षा प्राप्त कर ली, जब मानसिक रूप से आपका विकास हो गया तो आपने क्या बोला भाई, स्त्री पुरुष समान है, असमानता नहीं है। जब आपने इतनी बात कर ली असमानता की, तो हम क्या बोलेंगे अब कि भाई छोटे बच्चे हैं, अब उनको बचाना है। कैसे बचाएंगे? चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट को कम करेंगे। आप पढ़ लिख भी लिए हैं, समानता भी आ गई, तो स्त्री और पुरुष क्या करेंगे, दोनों मिलकर क्या करेंगे, रिड्यूस चाइल्ड मोर्टेलिटी के लिए काम करेंगे, यानी कि अच्छा स्वास्थ्य अपनाएंगे, अच्छी सुविधाओं का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, अब भाई जब बच्चे को आप बचाएंगे तो कैसे बचाएंगे? पहला स्टेप क्या होगा? स्त्री यानी कि जच्चा और बच्चा दोनों को बचाने का पहला स्टेप क्या होगा हमारा? इंप्रूव मैटरनल हेल्थ, यानी कि वो जो महिला है उनकी जो गर्भावस्था में जो स्थिति है उसको सही करना है। ठीक है, समझ रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप हम चल रहे हैं। ठीक है, जब उनकी जो गर्भावस्था है उसमें अगर उनकी हेल्थ अच्छी रहेगी तो क्या होगा, बच्चे की स्थिति भी अच्छी रहेगी। ठीक है, मोर्टेलिटी रेट भी अच्छा हो जाएगा, यानी कि बच्चे की मृत्यु दर नहीं कम हो जाएगी। ठीक है, जब ये सब हो जाएगा तो उसके बाद क्या होगा, फिर आपको बीमारियों से बचना है। ठीक है, जब आपने बच्चे को बचा लिया, माता को बचा लिया, तो अब तीसरा सिक्स्थ स्टेप क्या होगा, बीमारी से बचना। ठीक है, contagious disease, H I V AIDS, malaria जैसी बीमारी है, इनसे बचाना है। ठीक है, जब आप बीमारी से बच जाएंगे, हेल्थ अच्छी हो जाएगी, जब सब कुछ हो जाएगा किसी व्यक्ति में, तो उसके लिए अब जीवन में क्या है, जीवन में क्या बचा, जीवन में क्या बचा, घूमना फिरना, इंश्योर सस्टेनेबल एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, पर्यावरण है, आप क्या जाएंगे, अच्छी आपको स्वच्छ हवा मिले, ठीक है, पर्यावरण का प्रदूषण कम हो, पर्यावरण की स्वच्छता बनी रहे। तो लास्ट में हम क्या करेंगे, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए काम करेंगे। ठीक है, एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर करेंगे। और जब ये सब हो जाएगा तो हम क्या होंगे, विश्व स्तर पर वसुधैव कुटुंबकम, भारत में क्या कहा जाता है, सभी लोग क्या है, परिवार है पृथ्वी सभी के लिए। तो ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर development और विकास के लिए सब मिलकर काम करेंगे। क्लियर? इतने से हैं ये MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS, आपको इस स्टोरी के फॉर्म में इन्हें याद रखना है। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, भुखमरी खत्म करेंगे। जिस व्यक्ति की भुखमरी खत्म होगी तो शिक्षा प्राप्त कर सकता है। जब शिक्षा प्राप्त होगी तो क्या होगा, मानसिक विकास होगा। जब मानसिक विकास होगा तो क्या करेगा वो, स्त्री और पुरुष में समानता से देखेगा दोनों को। जब समानता से देखेगा तब क्या होगा, बच्चे को यानी कि मातृत्व दर, बच्चे की मृत्यु हो रही थी, अब उसके लिए काम करेगा, उसको बचाना है। उसको कैसे बचाएगा, पहले क्या करेगा, जो गर्भावस्था में महिला है उसकी स्थिति को हम इम्प्रूव करेंगे, अच्छा खाना देंगे, अच्छी मेडिसिन देंगे। जब वो सब हो जाएगा तो क्या करेंगे, उसको किससे बचाना है महिला को, बीमारियों से, जो और बीमारियाँ फैल रही है, कंटेजियस डिजीज फैल रही है, उन डिजीज से बचाने की कोशिश करेंगे। जब डिजीज से बच जाएँगे, जब सब कुछ सही हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, अच्छी स्वच्छ हवा मिलेगी हमें पर्यावरण से, ठीक है। इंश्योर सस्टेनेबिलिटी, एनवायरनमेंट मिलेगा हमें, ठीक है। घूमने जाएँगे, पर्वतीय क्षेत्र में जाएँगे, है ना। और उसके बाद क्या होगा, ग्लोबली लेवल पे आप सबसे मिल सकते हैं। क्लियर। एक छोटा सा ये स्टोरी टाइप है, इसको आप याद रखें। फर्स्ट गोल क्या है, सेकंड गोल क्या है, आपको ये याद रखने हैं किस तरीके से, ठीक है। इन गोल्स को एक बार इस तरीके से देख लें। फर्स्ट गोल जो है हमारा eradicate extreme poverty and hunger, ठीक है। ये टोटल आपको बहुत सारे टारगेट दिए गए हैं इसमें, one A, one B, one C, इनको आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। आपको केवल इतना याद रखना है कि हमें क्या करना है, एक्सट्रीम पॉवर्टी को समाप्त करना है, ठीक है। यहाँ देखिए बहुत सारा डेटा दिया गया है, target of reducing extreme poverty, ठीक है। तो आपको ये सब चीज़ें नहीं पढ़नी है, ठीक है। जैसे यहाँ दिया गया देखिए globally 300 million workers live the 1.25 per day dollar, ठीक है, यानी कि 1.25 डॉलर से भी कम कमाते हैं एक दिन में, ठीक है। ये यूएस के स्तर पर नापा जाता है, ठीक है, जो वहाँ पर राशि अपनाई जाती है, तो आपको वो नहीं ध्यान देना है, ठीक है। हमारे टारगेट्स क्या है, हैव बिटवीन 1990 से 2015 के बीच में the proportion of people whose income is less than 1.25 per day, इन्होंने क्या बोला है, इस जो कम है इनकम इसको बढ़ाना है, ठीक है। Achieve full and productive employments, ठीक है, सभी लोगों को डिसेंट वर्क देना है, यानी कि सम्मान वाला काम देना है। टारगेट सी क्या बोला इन्होंने, one point C, half between 1990 and 2015 the portion of people who suffer from hunger, ठीक है, उन लोगों को बचाना है जो भूखमरी का सामना कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट टारगेट के ये सब पॉइंट्स हैं, आपको याद नहीं रखना है, केवल समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हमारा टारगेट टू क्या है, universal, achieve universal primary education. तो इन्होंने क्या बोला है कि भाई जो बच्चे हैं यानी कि लड़के लड़कियां हैं, able to complete a full course of primary schooling. Primary schooling क्या होती है, पहली से पांचवी तक की जो कक्षाएं होती है, तो एटलीस्ट बच्चे को प्राइमरी एजुकेशन मिल सके। उसके अलावा इन्होंने जो है डेटा यहाँ दिया है, जैसे ये लिखा है देखिए 2015 में सत्तावन million children of people primary school age were out of school, यानी कि सत्तावन मिलियन बच्चे पूरे विश्व में जो हैं स्कूलों में नहीं जाते थे, ठीक है। तो <clears throat> केवल समझने के लिए ये याद रखें। थर्ड हमारा है goal, promote gender equality and empower women, ठीक है। वुमेन एम्पावरमेंट बहुत ज़रूरी है, जिसमें इन्होंने बताया women make up 41% of paid workers outside of agriculture and increase from 35% in 1990। 1990 से क्या हुआ है, इंक्रीमेंट हुआ है, इसमें बढ़ा है, ठीक है। तो साथ साथ इन्होंने क्या बताया, women continue to experience significant gap in terms of poverty, labour market and wages, यानी कि जो महिलाएं हैं वो क्या हो रहा है, आज भी जो है असमानता का स्तर है, उन्हें गरीबी से फेस करना पड़ रहा है, उनको जो वेजेस हैं यानी कि जो पैसे हैं वो कम नहीं दिए जा रहे हैं, ठीक है। थर्ड गोल हमारा ये था।
फोर्थ उसके बाद हमारा गोल कहा गया reduce by two third reduce child mortality, ठीक है, जो बच्चा मातृत्व दर है उसको कम करना, ठीक है, जो मृत्यु दर है बच्चों की उसको हमें समाप्त करना है, ठीक है। तो इन्होंने क्या बताया, सब सहारा अफ्रीकन जो रीजन है हाईएस्ट चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट है यहाँ पर, ठीक है। कभी याद रखें अगर पूछ लिया जाए तो जो सब सहारन अफ्रीकन रीजन्स हैं, यानी कि जो घाना, अफ्रीका वाले पूरे कंट्रीज आती है ना हमारी, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है पूरा का पूरा, तो वहाँ पर क्या कहा गया इन्होंने कि सबसे ज़्यादा जो मोर्टेलिटी रेट है वो यहाँ पर है, ठीक है। उसके बाद हमारा फिफ्थ टारगेट है इम्प्रूव मैटरनल हेल्थ, यानी कि महिला की जो गर्भावस्था के समय होता है उसको सही करना है, ठीक है। More than 71% of births were assisted by skilled health personnel globally 2014 and increased from 59% to 1990, ठीक है। इन्होंने क्या बताया कि जो 71% ऑफ बर्थ है उसको स्किल्ड पर्सन्स के द्वारा ही किया गया है, ठीक है। जैसे आपने हमारे यहाँ सुना है आशा कार्यकर्ता वगैरह होती हैं, वो लोग काम करते हैं, ठीक है। After a year of slow process only half of pregnant women receive the recommended amount of antenatal care, ठीक है। तो जो एनेटल केयर है वो बहुत कम लोगों को मिल पा रही है, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि ये सब चीज़ें हमें प्राप्त करनी है, यानी कि universal access to reproductive health, ठीक है। सिक्स्थ हमारा आता है उसके बाद have halted by 2015 combat H I V AIDS and malaria, ठीक है। जो डिजीज़ की हमने बात करी उन डिजीज़ को समाप्त करना है। Have halted by 2015 and begin reverse the spread of H I V AIDS, ठीक है, इसे समाप्त करना है। अफ्रीकन कंट्रीज में ये भी बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, ठीक है। Universal access to treatment for H I V AIDS, यानी कि सभी लोगों तक हमें उस ट्रीटमेंट को पहुंचाना है, ओके। एंड उसके अलावा जो है malaria and other major disease है उनको समाप्त करना है, क्लियर, ओके। सेकंड लास्ट हमारा एनवायरनमेंट के बारे में आ जाता है। सेवेंथ गोल हमारा है इंश्योर एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, यानी कि पर्यावरण को बचाना है, जैसे कि ओजोन डिप्लीटिंग है उसको बचाना है, ठीक है, ओजोन लेयर को हमें अपनी बचाना है। Integrate the principle of sustainable development into countries' policies and programs and reverse the loss of environmental resources, यानी कि जो एनवायरनमेंट का लॉस हो रहा है हमें उससे बचाना है। रिड्यूस बायोडाइवर्सिटी लॉस, बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, पेड़ पौधे जीव जंतु जितने भी हैं हमारे, ठीक है, उसको बचाना है, जो लॉस हो रहा है उसका उसको बचाना है, ठीक है। एंड उसके अलावा population without sustainable access to safe drinking water and basic sanitation की सुविधाएँ सभी तक प्राप्त करवानी है या सब तक पहुंचानी है, clear. Achieve by 2020 a significant improvement in the lives of least 100 million slum dwellers, ठीक है, यानी कि जो मलिन बस्तियों में जो लोग रहते हैं उनकी जो लाइफ्स है उसको और सही करना है, इंप्रूवमेंट लाना है उसमें, ठीक है। देखिए ये जो टारगेट्स है ना ये इनको बनाया गया है, ठीक है, कब प्राप्त करना है, 2015 में, 20 में हमें ये प्राप्त करना है, तो ये अलग अलग तरीके से इनको डिफाइन किया गया है। डिटेलिंग कभी पूछी नहीं जाती है, स्टिल हमने डिस्कस कर लिया है क्योंकि रेगुलर एग्जाम में पूछा जा रहा है ये क्वेश्चन। हो सकता है जब तक हमारे लास्ट के एग्जाम्स आए तब तक 20 से कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है।
लास्ट गोल है हमारा develop a global partnership for development, ठीक है, यानी कि सभी लोग, यानी कि जितने भी देश हैं तो development के लिए वो सब मिलके काम करें, यानी कि develop further and open rule based predictable non discriminatory trading and financial system, ठीक है, नॉन डिस्क्रिमिनेटरी होना चाहिए। जैसे कि अभी आप लोग सुनते हैं चाइना, यूएस, सुना है ना, डंप टैक्स लगा देते हैं, बहुत ज़्यादा, कोई कर बहुत ज़्यादा लगा रहा है किसी देश के ऊपर, कोई किसी देश में अपने सामान को आने नहीं दे रहा है, तो उन्होंने क्या बोला है, नॉन डिस्क्रिमिनेटरी ट्रेडिंग होनी चाहिए, ठीक है। Address the special needs of least developed countries, ठीक है, जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज है, यानी कि जैसे कि बांग्लादेश, नेपाल, ऐसी कंट्रीज हैं, इनके ऊपर खास ध्यान दिया जाए, ठीक है, वहां से निर्यात आयात को बढ़ाया जाए। Okay, address the special need of landlocked developing countries and small island developed states, ठीक है, लैंडलॉक्ड डेवलपिंग कंट्रीज कौन सी होती है, लैंडलॉक यानी कि जो समंदर से नहीं जुड़ती है जिनकी सीमा, ठीक है, यानी कि जो पूरी की पूरी, जैसे हम बोलते हैं ना, जैसे इंडिया में फॉर एग्जांपल, इंडिया में देखिए लैंडलॉक्ड हम किसको बोलेंगे, जितनी भी मिडिल स्टेट्स हैं, ठीक है, जो समंदर से नहीं जुड़ी है उन्हें हम क्या बोलते हैं, लैंडलॉक, चारों तरफ से जो घिरे हुई है, ठीक है। तो वर्ल्ड लेवल पे देख रहे हैं हम, तो वर्ल्ड लेवल पे ऐसे बहुत सारी कंट्रीज है जो लैंडलॉक्ड हैं, ठीक है, अरेबियन प्लेटो के आसपास है, अफ्रीकन रीजन में है, यूरोप में बहुत सारी कंट्रीज हैं। तो जो अफ्रीकन और अरेबियन कंट्रीज जो हैं वो बहुत सारी कंट्रीज लैंडलॉक्ड हैं और वहाँ पर क्या है, development नहीं हो पाता है, ठीक है, क्यों? क्योंकि समंदर नहीं है तो आयात निर्यात में दिक्कत होती है। तो उन कंट्रीज के लिए, और स्मॉल आइलैंड जैसे कि मलेशिया है, थाईलैंड है, उसके छोटे छोटे द्वीप हैं, इन देशों का ध्यान रखा जाए, ठीक है। Deal comprehensively with the debt problem of developing countries. Developing country जैसे कि भारत है, भारत जैसे देशों के लिए क्या किया जाए, जो ऋण समस्या है उनकी, उनको दूर किया जाए। चलिए उसके बाद लास्ट है हमारा in cooperation with pharmaceutical companies provide access to affordable essential drugs to developing countries. जैसे भारत जैसे देश हैं, इन्हें क्या कराया जाए, जो ड्रग्स, एसेंशियल ड्रग्स, दवाइयां हैं वो उपलब्ध कराई जाएं, ठीक है। इसके अलावा मॉनिटरिंग एंड एड है, ठीक है, न्यू टेक्नोलॉजी के बारे में बात की गई है एंड कम्युनिकेशन, ये सब उपलब्ध कराया जाना ज़रूरी है। ओके, सो ये हैं हमारे आठ MILLENNIUM DEVELOPMENT GOALS, ठीक है। इनको हमने डिटेलिंग में भी आपको बता दिया है क्या क्या है, तो इनको आप लोग ज़रूर से याद करें, ये आप लोगों को बहुत हेल्पफुल हैं। paper 1 में भी पूछा जाएगा और sociology वाले याद रखें पेपर 2 में भी उनसे ये पूछा जा सकता है, ठीक है। तो निमोनिक के तौर पर हमने आप एक, आपको एक स्टोरी फॉर्म में ये आठ तो याद कर, दिला दिए हैं, इसको याद कर लें। PDF आपको टेलीग्राम ग्रुप पर भेज दिया जाएगा। आगे देखें SDGs, ठीक है, ये हैं हमारे sustainable development goals, MDG complete हो गया। नेक्स्ट है हमारा SDGs, ठीक है, sustainable development goals. अब देखिए sustainable development goal की स्टोरी क्या है। Sustainable development goal के लिए बात कब कही गई थी, अभी हमने जस्ट आपको पीछे पढ़ाया कि भाई पिछले जो MDGs थे तो MDGs में क्या कहा गया, SDGs के बारे में बात की गई है कि भाई सत्रह गोल और हैं, जिनको कब प्राप्त करना है? 2030 तक। उसको हमने क्या बोला है? एजेंडा 2030 ठीक है? जो ब्लूप्रिंट है, इसका भी ब्लूप्रिंट कब रेडी हुआ है? 2015 में ही, ठीक है? और 16 में एंड तक उसको फाइनल ड्राफ्ट किया गया, ठीक है? तो MDGs हमारे क्या है? जो बेसिक जिन्हें इमीडिएट हमें प्राप्त करना है, ठीक है? तो सबसे पहले वो क्या है? हमारे MDGs हैं, क्लियर? और उन्हीं के साथ साथ हमने क्या कहा? और साथ साथ और क्या प्राप्त करना है? सत्रह Sustainable Development गोल्स, यानी कि सतत विकास लक्ष्य जिसे हम कहते हैं, ठीक है? हिंदी वाले याद रखें, सतत विकास लक्ष्य, ठीक है। अब ये याद रखना है, जो एग्जाम में अभी दो तीन दिन में क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ऐसा पता चल रहा है जानकारी से कि ऐसा पूछा जा रहा है कि गोल टू क्या था, गोल थ्री क्या है, गोल फोर क्या है। तो MDGs तो आसान है, वो तो आठ ही हैं, तो वो तो आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। जो MDGs हैं हमारे वो तो केवल आठ हैं, वो तो हमने आपको स्टोरी की फॉर्म में बता दिए, जैसे कि है ना, जो MDGs हैं ये तो हमने आपको आठ बता दिए स्टोरी की फॉर्म में। भाई तीसरा पूछेगा तो आपको मालूम है जेंडर से था, फोर्थ चाइल्ड मोर्टेलिटी है, फिफ्थ क्या है मैटरनल हेल्थ है। ये तो याद करना आसान है, ठीक है। एक बार आप इसको कॉपी में जो है ये डायग्राम सा बना लें इस तरीके से, ठीक है, एक एरो टाइप से बनाए ऐसे, जैसे ये है ना कि पोवर्टी एंड हंगर, ठीक है, शॉर्ट में लिख ले, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद क्या है एजुकेशन, इस तरीके से एक एरो से बना के याद रखें, ठीक है। एम्पावरमेंट, विमेन एम्पावरमेंट, ठीक है, जेंडर इक्वालिटी इसी में आ गया। उसके बाद हमारा चाइल्ड मोर्टेलिटी, ठीक है, शॉर्ट में, फिर मैटरनल हेल्थ, उसके बाद डिजीज़, ठीक है, and next environment and last global partnership, ठीक है। तो इस तरीके से इन्हें तो आप याद रख सकते हैं, ये स्टेप बाय स्टेप है, ठीक है, वन टू थ्री फोर, तो जो हमारे आठ स्टेप है ये तो आपको याद हो सकते हैं। समस्या कहाँ पर है? SDGs में, ठीक है। तो SDGs में क्या कहा गया है उसको कैसे याद रखें, अब वो समझते हैं। कॉन्सेप्ट समझें, कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे तो आपको MDGs जो हैं ये भी याद हो जाएंगे, SDGs क्या हैं। सबसे पहले ये देखें कि ये सत्रह जो SDGs हैं उसमें कहा क्या गया है, ये है क्या। देखिए ट्वेंटी थर्टी तक इन्हें प्राप्त करना है, उद्देश्य ये है हमारा। पिछले वाले से संबंधित क्या क्या है उनको देखें थे पहले, ठीक है। पोवर्टी की बात वहां भी की गई है और हंगर की बात भी की गई है, क्लियर है। पोवर्टी और हंगर की बात दोनों जगह की गई है। कुछ चीजें ऐसी हैं जो यहाँ पर नहीं है। पोवर्टी, हंगर एंड एजुकेशन और जेंडर इक्वालिटी, ये चारों की बात तो वहां की गई है पीछे भी, ठीक है। तो इन चारों को तो याद रखें। अब यहां से देखें ये क्या क्या कहा गया है यहाँ पर। देखिए सबसे जो प्रमुख मुद्दा क्या है, गरीबी और हंगर, यानी कि भूखमरी को समाप्त करना, ठीक है। पहला हमारा क्या है, नो पोवर्टी, यानी कि आप गरीबी और भूखमरी को समाप्त करो। सबसे पहले हम क्या करेंगे, गरीबी और भूखमरी को समाप्त करेंगे। जब गरीबी और भूखमरी समाप्त हो जाएगी तो क्या होगा, गुड हेल्थ, तभी तो अच्छी हेल्थ मिलेगी ना जब आप अच्छा खाना खाएंगे। जब अच्छी हेल्थ होगी तो आपको अच्छी एजुकेशन प्राप्त करने में आसानी होगी, ठीक है। जब एजुकेशन प्राप्त कर लेंगे तो हम क्या करेंगे, जब पढ़ लिख लेंगे तो पढ़ा लिखा दिमाग क्या बोलता है, जेंडर इक्वालिटी की बात करेगा, ठीक है, असमानता की बात नहीं करेगा, समानता की बात करेगा, ठीक है। जब आप समानता की बात करेंगे तो समानता के साथ हम क्या देखेंगे, जब इक्वालिटी आपको मिल गई है तो अभी हमें क्या करना है अपने आप को सुधारने के लिए, अच्छी सुविधाओं के लिए, वाटर एंड सैनिटाइजेशन, स्वच्छ जल चाहिए आपको पीने के लिए, सैनिटाइजेशन होना चाहिए, साफ सफाई रखनी है आपको, ठीक है। जब ये सब होगा तो उसके साथ साथ हमें क्या प्राप्त करना है, और क्लीन एनर्जी को प्राप्त करना है, ठीक है। क्लीन एनर्जी का मतलब क्या है, क्लीन एनर्जी किसे कहा गया है, यानी कि सूर्य से जो हम प्राप्त कर रहे हैं। क्लीन एनर्जी का मतलब ये मत समझिएगा कि साफ सफाई करके एनर्जी प्राप्त करना या बिजली प्राप्त करना। Affordable and clean energy, clean energy कौन है, जो कि जिसके नेगेटिव इंपैक्ट्स नहीं है, ठीक है। जैसे कि कोल, पॉल्यूशन, पेट्रोल, इन सबसे क्या होता है, पॉल्यूशन होता है ना, तो इनको छोड़कर सेकंड ऑप्शन क्या है, सोलर एनर्जी। तो सोलर एनर्जी, ये डायग्राम देख रहे हैं आप, ये सन बना हुआ है एक तरीके से, affordable and clean energy. Clean energy के अंतर्गत क्या आता है, बायोफ्यूल गैस, ठीक है। सन जो बेस्ट माना गया है वो सोलर एनर्जी है, ठीक है। हाइडल एनर्जी हो गई, ये सब क्लीन एनर्जी के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, क्लीन एनर्जी प्राप्त करनी है। जब क्लीन एनर्जी मिलेगी आपको तो हमें क्या करेंगे उसके बाद, decent work and economic growth. हम अपनी क्या करेंगे, जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ है हम उसके लिए काम करेंगे, ठीक है। जब इकोनॉमिक ग्रोथ आपकी बढ़ेगी तो क्या होगा, इंडस्ट्रियल development होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर में development होगा, ठीक है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बनेंगी, कारखाने बनेंगे। जब ये सब होगा तो हम क्या करेंगे, रिड्यूस इनइक्वालिटीज, यानी कि सभी लोगों को समान रूप से नौकरी देंगे और पैसे देंगे। ये दोनों इंटररिलेटेड से हैं, reduce inequalities and gender equality. Gender equality में हमने स्त्री और पुरुष को देखा है, रिड्यूस इनइक्वालिटीज में भी स्त्री और पुरुष होगा, लेकिन किस संदर्भ में, काम के संदर्भ में, नौकरी के संदर्भ में, दोनों को इक्वल वेजेस दी जाएंगी, ठीक है। और reduce inequality within and among the countries, ठीक है, जो विकसित, अविकसित, अल्प विकसित देश हैं, इनमें भी क्या है, इनइक्वालिटी है ना। हम ये बोलते हैं ना ये तो अविकसित देश है या अल्प विकसित देश है, तो उसको भी समाप्त करना है, ठीक है। उसके बाद सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज, यानी कि जो हमारी सिटीज हैं, जो ह्यूमन सेटलमेंट है, उसको हमें क्या करना है, सतत विकास के साथ जोड़ना है, ठीक है। यानी कि जो भी हम, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं उससे नुकसान ना हो किसी को, ठीक है, या बाद में भी वो क्या हो, किसी के लिए नुकसानदेह ना हो, ठीक है, और टिकाऊ हो, भूकंप से भी जैसे बच सके। रीजनेबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन, यानी कि जो सस्टेनेबल कंजप्शन है हमारे पास, जो प्रोडक्शन है वो क्या हो, उसकी पहुंच सब तक हो, वो रीजनेबल हो, ठीक है, responsible and consumption and production हो, ठीक है, सभी तक उसकी पहुंच हो सके, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्लाइमेट एक्शन, ठीक है, यानी कि सबसे बाद उसके बाद में हमें क्या करना है, पर्यावरण से बचाना है अपने, ठीक है, पर्यावरण को बचाना है। जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जो सीएफसी बढ़ रही है हमारे वायु-, वायु-, वायुमंडल में, ठीक है, ओजोन डिप्लीशन हो रहा है, ओजोन गैस की मात्रा बढ़ रही है, तो उसको बचाना है, ठीक है। Take urgent action to combat climate change, climate change and its impacts, उससे बचना है। नेक्स्ट, लाइफ बिलो वाटर। अब लाइफ बिलो वाटर का मतलब क्या हो गया भाई, यानी कि जो, अ, समंदर है, नदियां हैं, इनके नीचे भी तो जीवन है ना। आज तक मानव ने क्या सोचा, इसके ऊपर के जीवन को बचाने की सोची, लाइफ बिलो वाटर नहीं सोची। यानी कि समंदर नदियों को गंदा ना करें। कहा जा रहा है ना, गंगा एक्शन प्लान चल रहा है हमारा, गंगा को बचाया जा रहा है, यमुना को साफ किया जा रहा है, है ना। क्यों किया जा रहा है? लाइफ बिलो वाटर, उसके नीचे भी जीवन है, क्योंकि वहां क्या है, पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, फिश हैं, इसके अलावा भी बहुत सारी स्पीशीज होती हैं, तो उनको बचाना है। इसी तरह समंदर, आपको मालूम होगा भारत का बहुत बड़ा क्षेत्र जो है समंदर से जुड़ा है, है ना। हमारा जो ईस्टर्न कोस्ट और वेस्टर्न कोस्ट है पूरा समंदर से जुड़ा है। तो जितनी भी लैंड की गंदगी है वो सब कहाँ जा रही है? समंदर में। तो समंदर, और समंदर को बोलते हैं ना कि समंदर अपने पास कोई गंदगी नहीं रखता है, वो उठा के उसे बीच पे डाल देता है, वापस लहरों के साथ आ जाता है, तो वो गंदगी है। उसकी वजह से क्या हो रहा है, आपने वीडियोस देखी होंगी बहुत सारी, जो शार्क हैं, फिशेज हैं, वो प्लास्टिक खाने लगी हैं, कई बार जाल में फंस जाती हैं, है ना। तो लाइफ बिलो वाटर उसको भी हमें बचाना है, है ना। जैसे कि टॉर्टाइज होते हैं, कछुए होते हैं, ठीक है, तो कई बार देखा जाता है कि वो प्लास्टिक खा लेते हैं या फंस जाते हैं प्लास्टिक में, है ना। तो UN वगैरह इसके लिए वर्क कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद बोला गया लाइफ ऑन लैंड, ठीक है, यानी कि जो धरातल है हमारा, इसके ऊपर जो हमारा बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रहा है, जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, उनको भी बचाना है, ठीक है। जो पेड़ पौधे हैं, डेजर्टिफिकेशन हो रहा है, यानी कि मरुस्थलीकरण होने लगा है, है ना। जो लैंड थे हमारे जहां पर आप क्या कर रहे हैं, अति कृषि कर दिए, तो मिट्टी में क्या हो रहा है, उसकी जो उत्पादकता है वो समाप्त होने लगी है, तो डेजर्टिफिकेशन बढ़ रहा है, ठीक है। जैसे कि पंजाब राजस्थान में हम देखते हैं, राजस्थान में तो ऑलरेडी डेजर्टिफिकेशन है, पंजाब और यूपी में देखा जा रहा है अति दोहन किया जा रहा है, ठीक है। तो लाइफ ऑन लैंड, ठीक है, उसके ऊपर भी जीवन को बचाना है। नेक्स्ट है peace, justice and strong institutions. अब इसका मतलब क्या है भाई, पीस यानी कि शांति और न्याय प्राप्त कराना, वो किसके माध्यम से मिलेगा? कोर्ट के माध्यम से। न्यायिक व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए हमारी, ठीक है, ताकि हर एक व्यक्ति को न्याय प्राप्त हो सके। जैसे कि भारत में क्या है, गरीब व्यक्ति है, कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं लगाता है, है ना। तो ये कहा गया है कि peace, justice and strong institutions, जो हमारे जस्टिस सिस्टम होना चाहिए बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, जिससे कि हर व्यक्ति को न्याय मिल सके, ठीक है। Peaceful inclusive societies and sustainable development, और केवल विद इन अ कंट्री नहीं, देश के बाहर भी। सुना है ना, international court of criminal justice करके आईसीजे है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, है ना। तो भारत और पाकिस्तान के, चाइना के मुद्दे वहाँ जाते हैं, तो उसके लिए क्या है, पीसफुल होना चाहिए। मालूम है ना, सब जगह बायसनेस है, जितनी भी ये बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं, ऐसा कहा जाता है ना कि सब जगह उनके अपने लोग हैं, तो कभी भारत के फेवर में है, कभी अगेंस्ट में, जैसे कि सुना होगा चाइना वीटो वोटो यूज़ कर लेता है अपना, है ना। तो उन सब चीज़ों को हमें समाप्त करना है, सभी के लिए काम करना है समाजवाद के साथ, ठीक है। लास्ट गोल क्या कहा गया है, strengthen the means of implementation and revitalize the global partnership for sustainable development, यानी कि पार्टनरशिप फॉर द गोल्स. जो पीछे था हमारा एट्थ वाला गोल क्या था, पार्टनरशिप, वसुधैव कुटुंबकम, सभी लोग क्या करें, मिलकर काम करें, ठीक है। सभी देश जो हैं एक ग्लोबल पार्टनरशिप रखें और विकास के लिए काम करें, ठीक है। विकास शब्द आजकल बहुत न्यूज़ में रहता है, सुना होगा आप लोगों ने। तो development क्या है, केवल development बिल्डिंग्स बनाना नहीं है, ठीक है। development का मतलब क्या है, सामाजिक, मानसिक, आर्थिक विकास होना चाहिए, शिक्षित रूप से आप विकसित होने चाहिए, आप मानसिक रूप से विकसित होने चाहिए, ठीक है।
चलिए फर्स्ट गोल को छोटा सा है, जल्दी से इसको समझ लेते हैं शॉर्ट में कि इमेजेस के माध्यम से। पहला गोल क्या है हमारा? नो पोवर्टी। इमेज आप देख रहे हैं, यानी कि गरीबी को समाप्त करना है। सबसे पहला हमारा क्या है? गोल वन, नो पोवर्टी, यानी कि पोवर्टी को समाप्त करना है। यहाँ पर जैसा कि हमने पीछे बताया था आपको कि 736 million people still lived in less than US 1.90, यानी कि जो अभी भी क्या लोग क्या हैं, जो प्रतिदिन जो कमाते हैं क्या है, एक डॉलर से भी कम कमाते हैं, ठीक है, जिनके पास ना खाने के लिए कुछ है, many lack of food, clean drinking water and sanitization नहीं हो पाता है, ठीक है। चलिए केवल इतना याद रखना है आपको, one in ten, one percent in every ten is extremely poor, ठीक है। फैक्ट एंड फिगर्स क्या है इसकी, हर दस में से एक व्यक्ति क्या है, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली पुअर है, जो अपने खाने की व्यवस्था भी पूरी नहीं कर पाता है, ठीक है। चलिए सेकंड गोल देखें। सेकंड गोल क्या है? जीरो हंगर, यानी कि जो भूखमरी है उसको समाप्त करना है, ठीक है। इमेजेस आप देखें। गोल टू क्या है? जीरो हंगर, यानी कि जो फैमिलीज हैं, ठीक है, उनको क्या हो रहा है, उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, ठीक है। जब गरीबी है तो खाने के लिए कैसे होगा उनके पास में? Unfortunately extreme hunger and malnutrition remain a huge barrier of development in many countries, ठीक है। एक्सट्रीम हंगर की वजह से क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा एक development यानी कि विकास के दर में जो है सबसे बड़ा मुद्दा यही बना हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए facts and figure, 821 million the number of under nourished people reached 821 in 2017, ठीक है, 2017 तक इतने लोग हो चुके थे। ये डेटा आपको याद नहीं रखना है, ठीक है, केवल हम समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। Sixty three percent in twenty seventeen Asia accounted nearly two third, sixty three percent of world's hungry, ठीक है, भुखमरी इतनी ज़्यादा है। और सबसे बड़ी बात क्या है, one in three women of reproductive age is anaemic, ठीक है। एनेमिक मतलब क्या है, एनीमिया की कमी है, ठीक है, यानी कि जिसे हम आयरन की कमी बोलते हैं ना, एनीमिया की कमी है, ठीक है। रिप्रोडक्टिव एज होती है हमारी जो महिलाओं की, उसमें क्या है, तीन में से हर एक महिला बहुत ज़्यादा एनीमिया से ग्रस्त है, ठीक है। उसके बाद क्या है, one in eight, more than one in eight adults it obese, ठीक है, यानी कि मोटापे की कमी है, मोटापे की समस्या है, ठीक है, बहुत ज़्यादा। चलिए उसके बाद हमारा थर्ड गोल क्या है, अच्छी हेल्थ प्राप्त करना, ठीक है, good health and good wellbeing, ठीक है। इमेजेस देखें। गोल थ्री क्या है हमारा, गुड हेल्थ एंड वेलबींग, यानी कि आपको ट्वेंटी थर्टी तक क्या करना है, अच्छी हेल्थ को प्राप्त करना है, ठीक है। Good health is essential sustainable development twenty thirty agenda. सबसे बड़ी बात यही है कि आपको जो है अच्छी हेल्थ प्राप्त करनी है, ओके। फैक्ट एंड फिगर्स क्या है, seven million people die every year from exposure to fine particles in polluted air, जो कि हमने प्रदूषण की बात करी, ठीक है। <clears throat> भारत में भी ये रिपोर्ट आई थी कुछ समय पहले कि यहाँ पर काफ़ी लोगों की मौत किस वजह से हो रही है, पॉल्यूशन की वजह से हो रही है, ठीक है। छोटे छोटे नैनो पार्टिकल्स होते हैं ना, वो नाक के थ्रू, मुंह के थ्रू हमारी बॉडी में चले जाते हैं, ठीक है।
उसके अलावा क्या बताया, तीस से सत्तर साल के जो व्यक्ति हैं प्रीमेच्योरली नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ की वजह से मर जाते हैं, यानी कि रेस्पिरेटरी डिजीज़ हो गया, डायबिटीज़ हो गया और कैंसर हो गया। तो हमें क्या करना है, इसको समाप्त करना है, ठीक है। फोर्थ गोल हमारा क्या कहता है, क्वालिटी एजुकेशन। देख रहे हैं बच्चों को शिक्षा प्राप्त करानी। ये बेसिकली जो मुद्दा है ये हमारे जैसे कि ये है ना फिलिस्तीन वगैरह जो कंट्रीज़ हैं, ठीक है, फिलिस्तीन वगैरह में बहुत डिस्टर्बेंस है, ईरान इराक में आपने सुना होगा बहुत डिस्टर्बेंसेज अरेबियन प्लेटो में, तो वहाँ पर जो है ये क्वालिटी एजुकेशन को लेके बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, ठीक है। फैक्ट एंड फिगर्स क्या है, आप देख सकते हैं 91% percent enrolment in primary education in developing countries has reached 91 percent, ठीक है, 91 परसेंट तक पहुंच चुका है। उसके अलावा in developing countries one in four four girls is not in a school, ठीक है, डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि भारत जैसे देश में चार में से एक लड़की जो है स्कूल नहीं जाती है, प्रति चार में से अगर हम देखते हैं, ठीक है। Fifty percent about half of all out of school children primary school age live in conflict affected areas, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट अफेक्टेड एरिया कौन से हैं, तालिबान, ठीक है, तालिबान हो गया, ईरान हो गया, फिलिस्तीन हो गया, इराक हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ये है, ठीक है। इसके अलावा अफ्रीका में आपका घाना हो गया, बहुत सारी कंट्रीज हैं, यहाँ पर ये सब चीज़ें देखी जा रही हैं, ठीक है। नेक्स्ट गोल हमारा क्या था, जेंडर इक्वालिटी के बारे में बात की गई है, ठीक है। जेंडर इक्वालिटी यानी कि स्त्री और पुरुष, ठीक है, उनमें क्या हो, जेंडर इक्वालिटी को प्राप्त करना है। Eradicating all discrimination against women, ठीक है, किसी भी स्तर पर जो है वो डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहाँ देखिए फैक्ट्स एंड फिगर्स में क्या बताया गया, one in three, thirty five percent of women have experience physical and sexual violence, ठीक है। इतना बताया गया कि हर तीन में से एक महिला क्या है विश्व स्तर पर किसी ना किसी तरीके के वॉयलेंस को सामना करती हैं, ठीक है। उसके अलावा two of three, two of three यानी कि two third of developing countries have achieved gender parity in primary education में जेंडर पैरिटी प्राप्त कर ली गई है, ओके। सो जेंडर इक्वालिटी है हमारा नेक्स्ट। उसके अलावा सैनिटेशन, ठीक है, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन यानी कि स्वच्छ पानी प्राप्त करना एक बड़ा मुद्दा है, ठीक है। तो water scarcity affect more than forty percent people, forty percent of people world wide. आपको मालूम है भारत में भी कितनी ज़्यादा समस्या है पानी की, ठीक है। तो क्या कहा गया है, safe and affordable drinking water all by twenty thirty तक, ठीक है, 2030 तक जो है हमें ये प्राप्त करना है। एंड फैक्ट एंड फिगर्स में क्या कहा गया है, 39% ऑफ ग्लोबल पॉपुलेशन यानी कि 2.9 billion people had safe sanitation in 2015, but 2.3 billion people still lacked basic sanitation. Basic sanitation की भी समस्या है, ठीक है। 80% of water waste water goes into waterways without adequate treatment, ठीक है। जो गंदा पानी है, ठीक है, जो हमारे सीवरेज टैंक्स होते हैं वो पानी कहाँ डाल दे रहे हैं लोग, नदियों में या सीधे सीधे समंदर में, विदाउट ट्रीटमेंट। और उसके बाद क्या हो रहा है, उसी पानी को लोग कंज्यूम कर रहे हैं। तो जो लाइफ बिलो वाटर है वो भी खतरे में आ रही है उससे, गंदगी की वजह से, एसिड्स की वजह से, केमिकल्स की वजह से, और जो लोग पी रहे हैं वो लोग भी, ठीक है। भारत में भी सुना है ना, स्वच्छ गंगा मिशन चल रहा है, स्वच्छ भारत मिशन चल रहा है, वो सब इससे जुड़े हुए हैं, ठीक है, सैनिटेशन वाली चीज़ों से। ओके, चलिए नेक्स्ट हमारा क्या है, क्लीन एनर्जी, ठीक है। सेवेंथ गोल के हमने बारे में क्या बात करी थी आपसे, क्लीन एनर्जी। ये देख रहे हैं आप, सोलर पैनल लगा हुआ है, ठीक है। ये इंडिया की कहीं की फोटो लग रही है, अभी तक आप जो देख रहे थे वो अफ्रीकन थी, ये आई थिंक छत्तीसगढ़ झारखंड किसी रीजन की लग रही है पहनावे से, ट्राइबल एरिया की, ठीक है। तो बेसिकली हो क्या रहा है यहाँ पर, क्लीन एनर्जी प्राप्त करनी है। आपने सुना होगा भारत में दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना वगैरह के प्रोग्राम चलाए गए थे, तो उनमें क्या कहा गया था, क्लीन एनर्जी प्राप्त करना है, ठीक है। तो आपने क्या करा, क्लीन एनर्जी प्राप्त करनी है हमें सबसे पहले, यानी कि जस्ट लाइक सूरज से जो हम प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है। So 60% energy is main contributor to climate change. It produce around 60% of greenhouse gases, जिसकी वजह से बढ़ रही है, क्योंकि आज भी क्या है सबसे ज़्यादा इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड वाइड, ठीक है, कोल का यूज़ किया जा रहा है, पेट्रोल यूज़ किया जा रहा है, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा पोल्यूशन बढ़ रहा है, ठीक है। एनर्जी हम जो प्राप्त कर रहे हैं वो इसी से बढ़ रहे हैं, कर रहे हैं। Three billion more than forty percent of world's population, three billion rely on polluting and unhealthy fuels for cooking, यानी कि लकड़ी जला रहे हैं, गोबर के वो होता है ना आ, कंडे जिसे हम बोलते हैं, ये जला रहे हैं, तो इससे क्या हो रहा है, पॉल्यूशन बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट हमारा गोल है goal number eight, decent work and economic growth, ठीक है। आपको डिसेंट वर्क यानी कि सम्मानपूर्ण जीवन प्राप्त करना है और साथ साथ क्या चाहिए, इकोनॉमिक ग्रोथ प्राप्त करनी है, यानी कि अच्छी आर्थिक समृद्धि प्राप्त करनी है, ठीक है। The SDG promotes sustain, sustained economic growth, higher level of productivity and technological innovation, यानी कि टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन होना चाहिए और higher level of productivity. Productivity भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना, ऐसा नहीं ना कि आप एक ही काम करते जा रहे हो प्रोडक्टिविटी जीरो हुई हुई है, प्रोडक्टिविटी भी ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। फैक्ट्स एंड फिगर क्या कहते हैं हमारे, 1 million as a result of an expanding labor force, the number of unemployed is projected to increase by 1 million every year. बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। Women participation in the labor force stood 48% in 2018. 2018 compared with 75% for men, ठीक है। आज भी क्या है, महिलाओं का जो वर्क फोर्स है उसमें क्या है, जो भागीदारी है वो बहुत कम है, ठीक है। An estimated 172 million people worldwide were without work in 2018 and unemployed rate of 5%, ठीक है, जो कि आपको मालूम है भारत में भी बहुत बड़ा मुद्दा है शिक्षा को लेके, एजुकेशन को लेके और दूसरा हमारा रोजगार को लेके। तो ये क्या बता रहे हैं, वर्ल्ड वाइड एक सौ बहत्तर मिलियन पीपल क्या है, अनएम्प्लॉयड है आज भी, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट कितना बता रही है, फाइव परसेंट।
ओके, गोल 9 में क्या बताया गया है उसके बाद हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए आपके पास। देख रहे हैं ये तो बहुत हाई फाई टाइप का दिखा दिया है, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तो डेवलप नहीं हो पाता है, लेकिन आपको क्या करना है, इनोवेटिव एंड अच्छा एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है, ठीक है, जिसमें टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस हो, इकोनॉमिक एंड एनवायरमेंटल चेंजेस को भी देखा जाए, ठीक है। 40% in some income low income African countries infrastructure constraint cut business productivity by around 40%, ठीक है। इससे क्या हुआ है, वहाँ पर जो प्रोडक्टिविटी है वो और कम हो गई है, ठीक है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर अगर आपके पास नहीं है अच्छा, ठीक है। इसके अलावा जो है world wide 2.3 billion people lack access to basic sanitation नहीं है आपके पास, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने की वजह से, ठीक है। तो ओपन डिफिकेशन को समाप्त किया जा रहा है, जैसे कि भारत में भी किया जा रहा है, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो टेंथ गोल है वो क्या है, रिड्यूस इनइक्वालिटी, ठीक है। इनइक्वालिटी यानी कि जो डिसेबल लोग हैं, दिव्यांगजन, भारत में सुना है दिव्यांगजनों के बारे में, तो डिसेबिलिटी जो है हमारी, इसको रिड्यूस इनइक्वालिटीज, ठीक है। एक तो स्त्री और पुरुष के स्तर पर हो गई, एक तो इनइक्वालिटी ये हो गई हमारी, दूसरा इनइक्वालिटी आपकी फिजिकल लेवल के आधार पर, ठीक है। Income, income inequality is on the rise of rich, the richest 10% have up to 40% of global income, ठीक है। तो ये इन्होंने बेसिकली बताना चाहिए कि विश्व के कुछ ही लोग हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, बाकी लोगों के पास नहीं है, ठीक है। इसके अलावा फैक्ट्स एंड फिगर क्या है, 2016 22% of global income was received by top 1% compare with 10% of income from the bottom 50%, यानी कि जो 2016 से देखा गया है 22% of global income, world wide जो ग्लोबल इनकम है वो 1% लोगों के पास ही है, ठीक है, सभी लोगों के पास एक्सेस नहीं है। उसके अलावा women spend on average twice as much time on unpaid house work as a man, ठीक है। एंड यहाँ पर इसके अलावा कुछ जानने के लिए नहीं है। इकोनॉमिक इनइक्वालिटी की बात की गई है यहाँ पर साथ साथ, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़ के बारे में बताया गया है, ठीक है। ये भी भारत की इमेज नहीं लग रही है, ठीक है। तो सस्टेनेबल जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर हो वो सस्टेनेबल हो, सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़ हो, ठीक है। जो अर्बनाइजेशन है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो अर्बनाइजेशन को हमें बचाना है, रोकना है, ठीक है। माइग्रेशन जो हो रहा है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। The rapid growth of cities are result of rising population and increasing migration है, इसको कंट्रोल करना है, ठीक है, जैसा कि भारत में भी कहा जा रहा है। क्लियर। फैक्ट्स एंड फिगर क्या कह रहे हैं, 3% cities occupy just 3% on earth, ठीक है, but account of 60 to 80% of energy consumption and at least 70% of carbon emission कर रही हैं, इतनी छोटी सी फैमिलीज जो हैं, ठीक है। फैक्ट्स एंड फिगर्स में इसके अलावा आपको जानने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ट्वेल्थ हमारा है <clears throat> रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन, ठीक है, यानी कि जो वेस्ट मटेरियल है, हजार्डियस हमारा जो मटेरियल है उसको सही तरीके से बचाव के तौर पर भेजना है, ठीक है। The large share of world population is still consuming for too little to meet even their basic needs भी नहीं पूरी कर पा रहे हैं, ठीक है, कंजप्शन है ही नहीं उन लोगों के पास, खाने के लिए नहीं है, ठीक है। Helping the per capita global food waste हो रहा है, सुना है आप लोगों ने विश्व स्तर पर, वर्ल्ड में भी ऐसे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं जहाँ पर खाना अगर आप वेस्ट करते हैं, आपको मालूम होगा यूरोप और यूरोप में, यूएस में कुछ ऐसे रेस्टोरेंट्स हैं, अगर आप खाना वेस्ट करते हैं तो उसका आपके ऊपर एक्स्ट्रा चार्ज लगाया जाता है, है ना। और इंडिया में भी, साउथ इंडिया में कुछ ऐसी एनजीओज हैं जो रेस्टोरेंट्स वगैरह का जो वेस्ट खाना होता है वो उसको सही तरीके से अलग-अलग करते हैं एंड देन उसको गरीब बच्चों में बांटते हैं, ठीक है। तो वन फैक्ट एंड फिगर्स क्या कहती हैं, 1.3 billion tons of food is wasted every year while almost 2 billion people go hungry, ठीक है, बहुत ज़्यादा बच्चे भूखे रह जाते हैं, 1.3 बिलियन के आसपास बता रहे हैं, ठीक है। And <clears throat> only 3% of world's water is fresh drinkable as human are using it fresh faster than natural can replenish it, ठीक है। जो ड्रिंकेबल वाटर है वो केवल कितना है, only 3% world's water is fresh, ठीक है, केवल 3% है, आपको मालूम होगा। और उसके अलावा हमारे पास क्या है, जो पानी है गंदा है एक तरीके से, ठीक है। और 1/5 of the world's final energy consumption in 2013 was renewable sources, ठीक है, ये इन्होंने एक डेटा बताया है कि ऐसा रहा है, ठीक है, रिन्यूएबल सोर्सेज से हमें प्राप्त हुई एनर्जी, ठीक है। थर्टींथ गोल हमारा क्या है, क्लाइमेट एक्शन, यानी कि समंदर और पेड़ पौधे जो है हमारे, इनको बचाना है, पर्यावरण को बचाना है। क्लाइमेट एक्शन बेसिकली यही सब चीज़ें आ जाती हैं क्लाइमेट में। ग्रीन हाउस गैस एमिशन है उसको कम करना है, ठीक है, जो जियो फिजिकल डिजास्टर्स हैं उनको समाप्त करना है, ठीक है। फैक्ट एंड फिगर्स क्या कहती हैं, 1 डिग्री के तापमान में ग्लोबल वार्मिंग जो है हमारी बढ़ी, यानी कि टोटल जो टेम्परेचर है अर्थ का वो 1 डिग्री बढ़ा है, ठीक है, जो कि खतरनाक है अगर हर साल इस तरीके से बढ़ा तो। जो सी लेवल है वो प्लस ट्वेंटी सेंटीमीटर तक ऊपर बढ़ा है, ठीक है, तो हमें उसको जो है रोकना है, क्लियर। उसके बाद लाइफ बिलो वाटर, ठीक है, यानी कि जो समंदर के नीचे जीवन है, देख रहे हैं ये शंख जैसा है हाथ में, तो इसके नीचे जो लाइफ है हमें इसको बचाना है, यानी कि मरीन पॉपुलेशन, मरीन पॉल्यूशन जो है, ठीक है, ये आप देख रहे हैं मरीन पॉल्यूशन का मतलब क्या है, समुद्री जो पॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है, उसको समाप्त करना है। मालूम है ना समुद्री जहाज वगैरह भी जाते हैं बहुत सारे, कई बार देखा हो आपने ऑयल लीकेज हो जाता है, अभी इंडिया में भी हुआ था, केरल के तट पर ऑयल लीकेज हो गया था, तो क्या हुआ था, पूरी जो फिशेज वगैरह थी ना वो सब मर गई थी वहाँ पर, ठीक है, तो उससे बचाना है, okay. 75% the ocean covers three quarters of the earth surface and represent 99% of living space by the planet by volume. Volume के तौर पर 99% क्या है, समंदर ही समंदर ना पृथ्वी के ऊपर, ठीक है, तो हमें उसको बचाना है। 30% the ocean absorb about 30% of CO2, आपको मालूम है समंदर जो है 30% के आसपास CO2 को एब्जॉर्ब कर लेता है जो ह्यूमंस छोड़ते हैं, ठीक है, जो कि ग्लोबल वार्मिंग में क्या कर रहा है, एक तरीके से मदद कर रहा है, ठीक है। अगर लोग समंदर को भी समाप्त कर देंगे या फिर उसको इस तरीके से गंदा कर देंगे तो क्या होगा, और ज़्यादा जो है समस्याग्रस्त हो जाएगी स्थिति, ठीक है।
उसके बाद हमारा नेक्स्ट है यहाँ पर फिफ्टींथ लाइफ ऑन लैंड, ठीक है, यानी कि जो हमारे जानवर हैं, जीव जंतु हैं, जो ज़मीन पर धरातल पर रह रहे हैं, ठीक है, तो उनको शिकार से बचाना, ठीक है, आपको जो ड्राई लैंड्स हैं, डिग्रेडेशन जो हो रहा है, ठीक है, उसको बचाना है, ठीक है, पेड़ पौधों को काटा जा रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, उससे हमें बचना है, ठीक है। Six to eighty percent mountain regions provided sixty to eighty percent of earth fresh water पहुँचा रहे हैं, ठीक है, जो माउंटेन्स है। अब क्या हो रहा है, आपने सुना होगा जैसे कि जो हमारे ग्लेशियर्स हैं वो पिघल रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। अभी इससे पहले बताया आपको टेम्परेचर राइज हो रहा है जिसकी वजह से, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटींथ गोल। सिक्सटींथ गोल हमें कहता है peace, justice and strong institutions, ठीक है, स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशंस की आवश्यकता है हमारे को, पीस एंड जस्टिस होना चाहिए, ठीक है। 49 countries lack laws protecting women from domestic violence, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, 49 कंट्रीज इन्होंने एग्जैक्ट बताई हैं जहाँ पर डोमेस्टिक वायलेंस की वजह से महिलाओं को आ, का शोषण होता है, ठीक है। 46 countries women now hold more than 30% of seats at least one chamber of national parliament, ठीक है। साथ ही साथ ये भी बताया कि 46 कंट्रीज हैं जहाँ पर <clears throat> 30% सीट जो हैं वो महिलाओं को पार्लियामेंट में दी गई है, ठीक है। उसके बाद हमारा लास्ट है सेवनटीन्थ SDG. सेवनटीन्थ SDG यानी कि पार्टनरशिप फॉर गोल्स, ठीक है। जितने भी हमारे गोल्स हैं उन सभी को प्राप्त करने के लिए सभी लोग सम्मिलित रूप से कार्य करेंगे, ठीक है। सभी लोग जितने भी देश हैं ऑलमोस्ट हमारी अराउंड जितने भी ग्लोबली कंट्रीज़ हैं, ठीक है, वो सभी लोग मिलके काम करेंगे। सो uh, इसके कुछ डेटा आपको जानने की ऐसी आवश्यकता नहीं है, केवल इतना जाने कि ये जो गोल्स हैं हमारे, इनको प्राप्त करना बहुत ज़रूरी है और 2013 तक हम इन्हें प्राप्त कर लेंगे, ठीक है। ये आप इमेजेस देख सकते हैं, fresh local food in Botswana, ठीक है, a new feature for health, giving vulnerable Bangladeshi इधर, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, UN हेल्प कर रहा है, ठीक है। ये सब अलग अलग कंट्रीज में हो रहा है और UN इसके लिए वर्क कर रहा है, ठीक है। आप देख रहे हैं the communities वो protect the world's rare buffalo, ठीक है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं फिलीपींस को लेके ये स्टडी की गई है, ये अफ्रीकन कंट्रीज़ में चल रहा है, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो UN वर्क कर रहा है इन सब के ऊपर, और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं लगातार, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को बहुत ईजी लगा होगा एंड समझ में आ गया होगा। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, आप लोग उससे जुड़ जाएं, ठीक है। इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ होगी हम टाइम टू टाइम उसे अपलोड करते रहेंगे, ठीक है। बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से पढ़ें एंड आई होप ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। PDF जो है इसका हम telegram channel पर शेयर कर देंगे सो that आप पढ़ सकें, ओके, इसको समझ सकें। एंड इसके अलावा जो है हमारा आप ये देख सकते हैं इन दोनों का एक कंपैरिजन है, ठीक है। इन दोनों का एक कंपैरिजन चार्ट आप देख सकते हैं यहाँ पर SDG और MDGs का।
ठीक है, ये SDG and MDGs हैं, इनका एक कंपैरिजन चार्ट आपके सामने दिया हुआ है, ये भी आप समझ लें अच्छे से, ठीक है, तो कन्फ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, ये जो SDGs हैं वो बिल्कुल अलग हैं, MDGs बिल्कुल अलग हैं। क्वेश्चन किसे ही पूछा जा सकता है, कोई सा भी गोल पूछा जा सकता है। आई होप MDGs आपको याद हुए होंगे, दो तीन बार रिवाइज करें तो SDG भी याद हो जाएंगे। ठीक है, पहले जो तीन चार हैं यहाँ पर MDGs है वो SDGs से मिलते जुलते हैं, उसके अलावा SDGs बिल्कुल डिफरेंट है। ठीक है, ओवरऑल देखा गया उनको। सो, PDF आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को शेयर ज़रूर से करें। ठीक है, unacademy लिंक पर जो हमारी वीडियोस ऑलरेडी पास्ट में वीडियोस हैं कुछ, अभी एट प्रेजेंट हमारा कोई कोर्स नहीं है, उनको आप देख सकते हैं। स्पेशल क्लासेस हैं, PYQ से रिलेटेड हैं एंड कुछ टॉपिक से रिलेटेड हैं, उनको आप ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया जाएगा। ओके, सो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को, सो that आपको जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है वो मिल सके। ठीक है, बाकी आपको telegram channel पर जो है लिंक शेयर कर दिया जाएगा एंड ओल्ड वीडियोस का भी लिंक आपको शेयर कर दिया जाएगा। So thank you very much and have a nice day.